हेलो दोस्तों, आप देख रहे है लेटेस्ट वर्ल्ड न्यूज इन हिंदी कर्ज लेकर शुरू किया था बिजनेस, आज है 96 अरब रुपए के मालिक कई लोगों को कहना होता है कि ज्यादा पैसे लगाने पर ही बिजनेस चलता है और उससे कमाई हो सकती है लेकिन इस बात को गलत साबित किया है विजए शेखर शर्मा ने जिन्होंने कर्ज लेकर अपने बिजनेस की शुरूआत की थी और आज वो करोडों के मालिक हैं आईए जानते हैं कौन हैं विजए शेखर शर्मा और क्या है उनकी सफलता की कहानी विजय शेखर शर्मा पेटी एम के फाउंडर हैं और उन्होंने लोन लेकर अपने बिजनेस की शुरुआत की थी फोर्बस वेब साइट के अनुसार विजय शेखर शर्मा आज करीब 1.5 बिलियन डॉलर यानी करीब 96 अरब रुपए के मालिक हैं अपनी सफलता की कहानी बताते हुए उन्होंने बताया था कि वो अलीगर जैसे छोटे शहर से आये हैं और शुरुआत में उन्हें इंग्लिष समझने में काफी परेशानी होती थी क्योंकि वो हिंदी मीडियम के छात्र रहे हैं उनकी स्कूलिंग हिंदी मीडियम में हुई थी जब दिल्ली स्कूल ओफ इंजीनियरिंग में उन्होंने दाखिला लिया तो उन्हें इंग्लिष समझने में काफी दिक्कत हुई शुरुआत में वो पहली बेंच पर बैठने वाले छात्र थे लेकिन इंग्लिष न समझने क वजह से वो लास्ट बेंच पर बैठने लगे, क्योंकि कॉलेज के शुरुआती दिनों में टीचर को इंगलिश में जवाब नहीं दे सकते थे, उन्होंने यह भी कहा कि इंगलिश समझ न आने की वजह से उन्हें दूसरे छात्रों ने परेशान भी किया, उन्होंने लोन के पर पियूश अगरवाल से 8 लाथ रुपए लिये थे, उन्होंने कई बार कहा है कि अगर समय पर 8 लाथ रुपए न मिले होते तो उन्हें 97 कंपनी का शायद वजूद भी नहीं होता और नहीं पेटी एम का, बता दें कि पेटी एम की पेरिंट कंपनी उन्हें 97 है, अब भा भारतिय कंपनियों के सौफ्टवेयर यहां के यूजर्स के लिए भी बनते हैं, उन्होंने कहा कि अब वो समय है जब भारतिय कंपनिया भारतिय यूजर्स के लिए सौफ्टवेयर बनाती हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था, पहले सिर्फ प्रोडक्ट्स दूसरे देशों मे भीजे जाते थे